Pneumonia कहें या पन्यूमोनिया कहें, ऑब्वियसली Pneumonia कहेंगे, बट ये होता कैसे है, इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म कौन है और इसके साथ ही इसके symptoms क्या हैं, यानी कि इसको अगर किसी की बीमारी है तो वो क्या-क्या एक्सपीरियंस करेगा, ये सब अगर जानना है तो फटाफट सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि आज हम कवर करने जा रहे हैं Pneumonia. Pneumonia की अगर मैं बात करूँ, pneumonia has been a very common, you can say बीमारी, बहुत ही कॉमन सी डिजीज़ है जो सुनने में आती है, स्पेशली जिनकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक होती है, ठीक है। अच्छा, तो जैसे कि हम स्टार्ट करते हैं तो Pneumonia, अगेन Pneumonia आपने सुना होगा कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को, अ, परेशान करती है। अगर मैं Pneumonia का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, ठीक है, या कॉजेटिव एजेंट की अगर मैं बात करूं तो इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म एक नहीं बल्कि दो bacteria हैं, ठीक है। There are two bacteria that can cause pneumonia. पहले जो है, पहले हैं वो Streptococcus pneumoniae, ठीक है, Pneumonia है उसी से मिलता जुलता नाम है न्यूमोनिए, ठीक है। ये हमारे पहले बैक्टीरियम है जो आपके क्या कॉज करते हैं, Pneumonia. सेकेंड जो है, सेकेंड है हमारे Haemophilus या Haemophilus, ठीक है, Haemophilus ज़्यादातर प्रेफर किया जाता है, बट काफ़ी लोग Haemophilus भी कहते हैं, influenzae, ठीक है, Haemophilus influenzae. सो ये दो आपके अलग-अलग bacteria हैं जो आप में Pneumonia कॉज करते हैं। अच्छा, Pneumonia कॉमन कोल्ड से थोड़ा सा डिफरेंट होता है, थोड़ा क्या काफ़ी डिफरेंट होता है। जो कॉमन कोल्ड होता है हमारा, वो कहीं ना कहीं नोज और म्यूकस वगैरह इनसे रिलेटेड है। Pneumonia is very harmful, ठंड लग के तो होता ही है नो डाउट, बट ये जिस चीज़ को हैम्पर करता है वो है हमारे लंग्स में बहुत ही एफिशिएंट, बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट जिनको हम एल्वियोलाई के नाम से जानते हैं। एक्चुअली होता क्या है कि जब Pneumonia होता है तो जो एल्वियोलाई की फंक्शन है वो ख़त्म हो जाती है। अच्छा, ये होता क्यों है? अगर थोड़ी सी आपको याद हो कि यहाँ पे एक ऐसे जैसे कैपिलरी होती है आपकी, ठीक है, okay, this is the capillary. अब ये कैपिलरी जो है इसके अंदर हमें पता है कि हमारा ब्लड चलेगा, ठीक है, और वो ब्लड में जो मेजरली आपके आरबीसीज हैं, राइट, वो हार्ट से आए हैं, तो वो क्या लेके आए हैं, वो लेके आए हैं यहाँ पे CO2 ज़्यादा है, O2 कम है, तो वो किस लिए आए हैं, डिफ्यूजन के थ्रू एक्सचेंज कराने के लिए। नॉर्मल प्रोसीजर्स में क्या होता है, नॉर्मल प्रोसीजर्स में आपकी जो एयर होती है वो अंदर आती है, जब आप ब्रीद इन करते हो लंग्स में एयर जाती है, वो अंदर आती है, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे CO2 का कंटेंट हो जाता है कम और O2 का कंटेंट होता है ज़्यादा।
अब क्योंकि ये वाला जो एरिया है, ठीक है, ये वन एम एम से भी कम है, इफ़ यू ऑल रिमेंबर, पढ़ चुके हैं हम लोग ये, ठीक है, क्योंकि ये वन एम एम से भी कम है तो यहाँ पे डिफ्यूजन बहुत आसानी से हो जाता है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड अंदर, O2 बाहर, और यहाँ से जब आपका आरबीसी निकलता है तो it carries your oxygenated blood, ठीक है। बहुत शाबाशी के साथ ये काम चल रहा है, बहुत एफिशिएंटली ये काम चल रहा है, अच्छे से सब मैनेज हो रहा है। प्रॉब्लम क्या आएगी? प्रॉब्लम आएगी कि अगर इनमें से कोई बैक्टीरियम आता है आपकी बॉडी में, वो एक्चुअली एल्वियोलाई को सीधे हैम्पर करता है। एल्वियोलाई में कहीं ना कहीं जो आपका फ्लूइड है, ठीक है, वो भर जाता है। अब जब क्योंकि फ्लूइड है तो एयर का आना ही बहुत मुश्किल हो जाता है, एक्सचेंज तो दूर की बात है। तो इससे क्या होता है, आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं ऑक्सीजन डेफिशिएंसी होने लगती है, ठीक है। अब ऑक्सीजन अगर डेफिशिएंसी हो रही है आपकी बॉडी में, यानी वहाँ पे क्या होगा, जो आपकी टिश्यूज़ हैं, जो आपके सेल्स हैं, they will start turning toxic. उनमें जो मेटाबोलाइट्स हैं, जो आपके टॉक्सिक प्रोडक्ट्स हैं, वो बढ़ने लग जाएंगे। और वो जैसे जैसे बढ़ेंगे तो आपकी स्किन का कलर, आपके लिप्स का कलर, आपके नेल्स का कलर जो है वो येलोइश, जो जनरली बीज कलर होता है या ऐसे, उससे टर्न होके हो जाता है ब्लू या ग्रेश। तो अगर मैं इसके symptoms की कुछ बात कर लूँ, ठीक है, तो चिल्स, कोल्ड, हेडेक, ठीक है, ये इसके कॉमन symptoms है। यानी अगर किसी को Pneumonia होगा, ठीक है, ये इन्फेक्शन होगा, क्योंकि आपके कहीं ना कहीं एल्वियोलाई जो है वो पूरी तरीके से भर चुके हैं फ्लूइड से, तो चिल्स, कोल्ड, कफ, हेडेक, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी ये बढ़ने लग जाएंगी। अब ये जैसे जैसे बढ़ेंगी और प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएंगी, बॉडी एक स्टार्ट हो जाएगा, नौशिया स्टार्ट हो जाएगा। तो एक चीज़ जो जहाँ स्टार्ट हुई है उससे और भी कई सारी एक सीरीज़ हो जाएंगी। अच्छा, ये जो इन्फेक्शन है ये फैलता कैसे है? अगर किसी को Pneumonia है, आप उसके कांटेक्ट में आते हैं, उसके जूठे बर्तनों से खाना खाते हैं, उसकी टाल यूज़ करते हैं, तौलिया यूज़ करते हैं, या फिर उसके रेजर्स यूज़ करते हैं, ब्लेड्स बेसिकली, और या अगर वो आप आपके आसपास हैं और वो छींक दें तो जो एरोसॉल्स हैं, ठीक है, उनके थ्रू ये जो आपके बैक्टीरियम हैं दोनों, ये आपके symptoms जो हैं उनमें आ सकते हैं, यानी कि they can cause these symptoms to you also. और इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने देखा होगा कि Pneumonia जब किसी को होता है तो उसको तुरंत ही एडमिट कर लेते हैं, उसके लंग से पानी भी निकाला जाता है कई बार, ताकि ये बहुत ज़्यादा बुरा रूप ना ले ले, क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि pneumonia also turns fatal at times. ठीक है, कई बार Pneumonia से भी लोगों की डेथ हो गई है। छोटे बच्चे जो स्पेसिफिकली आपके टुवर्ड्स विंटर्स बॉर्न होते हैं उनको ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो उनको तुरंत अगर डॉक्टर के पास लेके जाएंगे तो वो ठीक भी हो जाएंगे। सो, सबसे पहली चीज़ ज़रूरी है कि अगर इनमें से कोई भी सिम्टम है तो तुरंत बिना आ, कोई देर करे तुरंत डॉक्टर के पास भागें ताकि जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट हो। जितनी जल्दी ट्रीटमेंट होगा उतनी जल्दी पेशेंट जो है वो आप कह सकते हो कि सही होगा। अगर किसी को Pneumonia है तो उनके साथ ग्लासेस ना शेयर करें, टावल्स, ब्लैंकेट्स, बेड्स, एरोसोल्स उनके आसपास ना रहें ज़्यादा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर एक को होगा दूसरे को होने के चांसेस बहुत जल्दी बढ़ जाएंगे और ये फिर इसी तरीके से एक्चुअली डिजीज़ेस जो हैं वो मल्टीप्लाई होती हैं, एक को हुआ एक से दो, दो से चार, इस तरीके से। तो इसीलिए इसको कंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So this is all about your pneumonia. I hope ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। इसके साथ ही कुछ दो तीन बातें और कर लेते हैं, जैसे कि क्योंकि BacterialDiseases जो आपकी पहले थी इससे टाइफॉइड वो हम देख चुके हैं, ये हमने Pneumonia देख ली है। इसके अलावा कुछ और डिजीज़ेज़ हैं जैसे आपकी डिसेंट्री, ठीक है, जैसे आपकी डिप्थेरिया, ये जो है आपकी आ, कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि these are your even plague, ठीक है। ये आपकी कौन सी डिजीज़ेज़ हैं? ये आपकी BacterialDiseases हैं। ये सारी की सारी जो हैं आपकी किससे कॉज होती हैं? These are cause by your bacterium. So इसीलिए यहाँ पे मैं बता रही हूँ क्योंकि अब जो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे वो देखेंगे हम वायरल डिजीज़ेस के बारे में या फिर ऐसी डिजीज़ेस जो वायरसेस की वजह से होती है। तो अगर वो देखना है सब्सक्राइब करना है फटाफट से, एंड जो भी अभी चल रहा है इसको तुरंत तुरंत आप रिवाइज करते जाइए NCERT से, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट करते जाइए ताकि हम इसको जल्दी से जल्दी ख़त्म कर सके। Why take such long time, right? So मैं आपको जल्दी ही मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक keep studying, keep solving questions. Thank you, take care.